आप लोगों ने इनका नाम तो सुना ही होगा, हेमन्त सोरेन। और आप सभी जानते होंगे कि झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लेकिन अब ऐसा माना जा रहा है कि ये अपना इस्तीफा बहुत जल्दी दे देंगे, क्योंकि आपने एक विवाद सुना होगा खनन को लेकर। इन्होंने अपने को आप देखिए उसका एक तरह से टेंडर दे दिया था और उसी को लेकर आप देखिए इन पर एक मामला दर्ज हुआ था। और ऐसा माना जा रहा है कि चुनाव आयोग ने, जो हमारा भारतीय निर्वाचन आयोग है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसने राज्यपाल को, झारखंड के राज्यपाल को हेमन्त सोरेन की विधानसभा सदस्यता रद्द करने की बात की है। और फिर आप सभी जानते हैं कि अब जब आप विधानसभा सदस्य ही नहीं रहेंगे और झारखंड में विधान परिषद है नहीं है, तो आपको मुख्यमंत्री पद छोड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री बनने के लिए, मंत्री बनने के लिए आपको सदन का सदस्य होना अनिवार्य रहता है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इनकी पिक्चर भी देख रहे होंगे। ये हैं हेमन्त सोरेन। इनके देखिए पिताजी हैं, इनका पूरा परिवार है। और आप देखिए इनके पिता भी आपको मालूम होना चाहिए कि किससे राजनीति से जुड़े रहे हैं। इनका परिवार है, इनकी पत्नी, इनके दोनों बेटे, और इनका संबंध झारखंड से है। और झारखंड के बारे में आपको मालूम होगा कि झारखंड पहले किसका हिस्सा हुआ करता था, बिहार का हिस्सा हुआ करता था। और आप सभी जानते हैं कि कब अलग हुआ था ये झारखंड। झारखंड को आपका 15 नवंबर सन 2000 में राज्य बनाया गया था। रांची इसकी राजधानी है, इसकी सीमा बिहार से लगती है, इसकी सीमा आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से भी लगती है, इसकी सीमा छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से लगती है। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे आपकी इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। तो ये भी याद रखिएगा। और अगर हम लोग हेमन्त सोरेन की बात करें तो इनका जन्म 15 अगस्त 1975 में हुआ था। और ये 15 अगस्त वही साल है जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा। इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी। इनका जन्म होता है नेमरा रामगढ़ जिले में, जो उस समय बिहार में पड़ता था, अब झारखंड में पड़ता है जब झारखंड अलग हो चुका है राज्य। तो ये अनुसूचित जनजाति से आते हैं, यानी कि एसटी है। इनके पिता का नाम शिबू सोरेन, जो राजनेता रहे हैं, और इनकी माता का नाम रूपी सोरेन, जो किसान रही हैं, और इनकी पत्नी का नाम कल्पना सोरेन, जो व्यवसायी है। इनके दो बच्चे हैं, दो बेटे हैं। और इनकी शुरुआती शिक्षा पटना हाई स्कूल पटना बिहार से होती है और आगे की शिक्षा बिरला प्रौद्योगिकी संस्थान से अपनी पूरी करते हैं।
ये भारतीय राजनेता है, पॉलिटिशियन है और झारखंड मुक्ति मोर्चा से जुड़े हुए हैं। और इसका गठन आप देखेंगे 1972 में हुआ था जेएमएम का। अगर हम लोग हेमंत सोरेन की राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 2005 में इन्होंने झारखंड विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन वह स्टीफन मरांडी से चुनाव हार गए थे। यानी कि पहली बार ये विधानसभा चुनाव लड़ते हैं विधायक का और उसमें इन्हें हार का सामना करना पड़ता है। और आप सभी को मालूम होगा कि अगर आपको विधानसभा सदस्य बनना है, विधायकी का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और इसमें अधिकतम उम्र कोई सीमा नहीं रखी गई है। आप 90 साल के हो जाएंगे तब भी आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। और इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। जो वोटर होते हैं ना, मतदाता होते हैं ना, जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी होती है, वो मतदाता बन जाते हैं, उन्हीं के द्वारा चुनाव होता है। फिर आप देखेंगे कि 24 जून 2009 में उन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुना गया। और आप सभी जानते हैं कि राज्यसभा सदस्य अगर आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की सीमा यहाँ भी नहीं रखी गई है। और राज्यसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा नहीं होता है, आपके विधायकों के द्वारा होता है, एमएलए के द्वारा होता है। फिर आप देखेंगे 4 जनवरी 2010 को वह झारखंड के दुमका निर्वाचन क्षेत्र से विधायक चुने जाते हैं। उसके बाद राज्यसभा से इस्तीफा दे देते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक साथ आप दो सदन के सदस्य नहीं रह सकते हैं, आपको एक का ही रहना होगा, एक का इस्तीफा देना होगा। फिर आप देखेंगे 2009 में उन्हें झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया और 11 सितंबर 2010 में उन्हें झारखंड के उप मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया। और आपको बता दूं कि उप मुख्यमंत्री का पद संविधान में कहीं नहीं है। वो तो क्या रहता है कि एक राज्य में आप देखते हैं कि दो बराबरी के नेता होते हैं, तो एक को उप मुख्यमंत्री बना दिया जाता है और एक को मुख्यमंत्री बना दिया जाता है, ऐसा कि इनमें दोनों में बनती रहे, पार्टी में बंटवारा ना हो और या गठबंधन हो तो वो गठबंधन चलता रहे। फिर आप देखेंगे 13 जुलाई 2013 को हेमंत सोरेन को झारखंड के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। फिर आप देखेंगे 23 दिसंबर 2014 को वह बरहेट विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में चुने गए। फिर आप देखेंगे 2014 में झारखंड विधानसभा चुनाव में जब भाजपा को यानी कि भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिला तो इन्हें 8 जनवरी 2015 को विपक्ष के नेता के रूप में नामित किया गया और 23 दिसंबर 2019 को उन्हें फिर से झारखंड विधानसभा चुनाव में बरहेट विधानसभा सीट से विधायक के रूप में चुने गए और 29 दिसंबर 2019 को हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री बने। अब आप लोगों को बता दूं 2019 में जो आपके विधानसभा चुनाव हुए थे झारखंड में, इसमें इनकी पार्टी को पूर्ण, पूर्ण बहुमत नहीं मिला था और इनकी पार्टी को आप देखेंगे कितनी सीटें मिली थी, इक्यासी में से 30 सीटें मिली थी। और आप सभी जानते हैं कि कितनी सीटें चाहिए सत्ता में आने के लिए, 41 सीटें कम से कम चाहिए। और इससे इनने क्या किया कि जो कांग्रेस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसकी स्थापना आप सभी जानते हैं कि 28 दिसंबर 1885 में हुई थी, उसके साथ गठबंधन करके और भी पार्टियां थी, इन्होंने मुख्यमंत्री का पद संभाला था, ठीक है। और 2017 में इनसे एक जुड़ा हुआ एक विवाद भी रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस तरह का किसी पद पर कोई रहता है तो विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात रहती है। 2017 में झारखंड के सीएम रघुवर दास ने हेमंत सोरेन को झारखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में आमंत्रित किया था, लेकिन हेमंत ने यह कहते हुए निमंत्रण से को अस्वीकार कर दिया था कि सम्मेलन भूमि हथियाने वालों का एक महाचिंतन शिविर है और यह आदिवासियों, मूलवासियों और राज्य के किसानों की भूमि को लूटने के लिए आयोजित किया जा रहा है। उस समय भी ये काफी चर्चा में रहे थे और खुद को खनन पट्टा आवंटित करने का आरोप भी लगा था और इसी मामले में कहते हैं इनकी चुन जो विधानसभा सदस्यता है वो जाएगी। आगे कौन मुख्यमंत्री बनता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और मुझे लगता है कि आजकल आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, न्यूज़ देखते रहते हैं, तो आपको मालूम चल जाएगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी चर्चा में है, भारतीय निर्वाचन आयोग। आप सभी जानते होंगे कि आपकी विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, इन सब के चुनाव की देखरेख आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग करता है। और इसकी स्थापना की बात करें तो 25 जनवरी 1950 में हुई थी। और संविधान का अनुच्छेद आप लोग 324 देखेंगे, आर्टिकल 324, ये आपका चुनाव आयोग से संबंधित है। और पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो सुकुमार सेन थे, ठीक है। और जो आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, जैसे आप देखिए सरपंच प्रधानी का, या आप देखिए कि जिला पंचायत, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए आपका हर राज्य में अपना निर्वाचन आयोग होता है, ठीक है। जैसे उत्तर प्रदेश जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग, मध्य प्रदेश जाएंगे तो मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो ये कहानी है हेमंत सोरेन की। और किसी के बारे में अगर आपकी, आपको जानने की दिलचस्पी है तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।